एक गाय की किमत 225 पुर्णांग एक बट चार रुपिया है एवं एक बकडी की किमत 360 पुर्णांग एक बट दो रुपिया है तो 6 गाय तथा 8 बकडी की किमत क्या होगी सबसे फस्ट में दिया है एक गाय की किमत इतना है और एक बकडी की किमत इतना है तो 6 गाय आट बकडी की किमत क्या होगा तो सबसे फस्ट में एक को बनाना है इसमें गाय को बनाना है गाय का पहले एक गाय का किमत कितना है एक गाय की किमत बराबर कितना दिया है दो सो पचीज पुर्णा एक बट्रा चार तो कितना बकड़ी का गाय मांगड़े हैं इसमें इसलिए छो गाय की किमत बराबर हो जाएगा दो सो पचीज पुर्णा एक बट्रा चार गुना यहां आएगा अब इतना गुना इतना जोरी इतना कर देना है यह से दो सो पचीज गुना चार पंचो का बेश चड़नी आठा दो दस चड़नी आठे नो कितना हो गया नो सो इसमें एक जो है यह जोरना है तो नो सो एक नो सो एक बट्राइम क्या जी है चार यह चो जो है गुना कीन है न यह चो पड़ जाएगा हर में क्या जी है कुछ हो नहीं है तो एक राता है अब इस तरह से पनिया काड़ देना है यह दुकां से कड़ता जैसे दुकां में चार मिलता है ना दुकां में तीन बार में तो अपकट गया ना आप जो हैने चामे दो गुना एक करना है कितना हो जाएगा दो क्या होगा 901 गुना तीन करना है 901 आई आप गुना तीन कर दो तिन गा तीन जिरो कर जिरो नोट क्या 27, कितना हो गया 27, 3, 2, ये किसका किमत हुआ एक 6 गाएं की किमत अब क्या करना है, फिर बोल रहे हैं एक बक्री की किमत कितना रुपिया 360 कुरुना के एक बट्र दो रुपिया है तो कितना बक्री बोल रहे हैं 8 बक्री तो फिर लिखेंगे एक बकड़ी के किमत कितना रुपिया है तीन सो साथ पुरनांग एक बट़ दो तो कितना बकड़ी है छो बकड़ी आठ बकड़ी है न इसको आठ बकड़ी के किमत बराबर हो जाएगा तीन सो साथ पुरनांग एक बट़ दो गुना यहीं आठ यहां जाएगा 360 गुना क्या होगा 2 क्या हो जाएगा 360 गुना दो 720 और कितना है एकश में जोरना है क्योंकि उपर में एक है न तो यह हो जाएगा साथ सो एकिस बराबर क्या होगा साथ सो एकिस बटम क्या जी है दो गुना के चीन है गुना के चीन दो यह आट उपर जाएगा निजाम कुछ नहीं है तो एक अब इसको काटो दुकां दो दो चोके आट निजाम क्या जी है एक एक गुना एक करेंगे देकें होगा आप साथ स आट सचो का अठाइस क्या हो गया अठाइस सो चोरासी रुपिया एक रुपिया और छोग की कीमत कितना हो गया सस्ताइ सो तीन बटा दो रुपिया यहाँ पर क्या का रहे हैं च्छो गाएं जा आठ बकडी की किमत याद करें तुम हो गया ना आठ बकडी की यह हो गया अच्छो गाएं किमत यह हो गया समझ गये